हलो स्टूडेंट्स एक और इंपॉरन्ट कोस्टन दे बारे आपा डिसकस करांगे कोस्टन की अपने कोल विच तर्म आफ अफ ए पी 3, 14, 25 विल बी 99 मोर दैन इस 25 तर्म question की है अपने कोल आपा 25th term पहला पता करांगे question दे वेच कोई AP है जिन्दी आपा 25th term पता करांगे उसतो बाद 99 अँदे वेच होर आड करने है ठीक है 99 होर आड करने है तो आपा end वेचे देखने है जदो 99 आड करती तो आपा केड़े नमबर दी पहुंच गे तो दुसी MC के वेचे नूँ अप्लाई कर सकते है सब तो पहला देखो आपने कोल AP की है 3, 14, 25, up to 25th term मैं को रां 99 नो पो लगया मैंनो यह नहीं याद 99 हो है पहला आप सिर्फ मैंदी 25th term फाइड करनी है A देखो किना A is equal to 3 D 14 minus 3 that is equal to 11 D की हुँद है A2 minus E1 2nd term minus 1st term या 3rd term minus 2nd term N कीना है मेरेकोल 25 वैसे भी तो आनू N यह नहीं पता लगदा N कीना है जिंदे पीछे TH लगया होईगा वो अपनेकोल N होईगा एगल याद रखनी जिंदे पीछे TH लगया होईगा वो अपनेकोल N होईगा तो अपने A N दा फॉर्मूला कीया A N is equal to A plus N minus 1 into D होण A दी value 3 N 25 minus 1 D कीना है मेरेकोल 11 होण minus करो 25 minus 1 24 into की आगया 11 25 minus 1 कीना है 24 into की आगया 11 होण 24 नू अपना 11 अल मल्टीप्लाई करना है जदो 24 नू मल्टीप्लाई कीता that is 264 ठीक है 24 नू 11 अल मल्टीप्लाई करके किना आगया 264 ता A 25 किना आगया that is equal to 267 मतलब पच्ची में नमबर दे कौन बैठा है अपनेकोल 200 स्टार्ट पच्ची में नमबर दे कौन है 200 स्टार्ट होण क्वस्टन दे वेच की कह रहा हो होण क्वस्टन दे वेच ये कह रहा है तो 99 अगए जाना आपा ठीक है मतलब new AN पता करांगे आपा ओ किनना आगया 825 प्लस 99 825 दे वेल्यू किननी है मेरे कोल 267 प्लस 99 ता new AN किनना आगया 366 मतलब नमी पुजीशन की आगी मेरे को 366 आगी पर ये पता करना है अपना नंबर की आएगा जिमेधे 25 तो सी ये नंबर आपने को लग किनना आएगा ता N फाइंट करना एक में ट्रिक बना रखी है कि बना ये AN माइनस A दिवाइड बाइड बाइड प्लस 1 जो ए वड़ा फॉर्मुला है एननों मोडिफाई करके मैं फॉर्मुला बना रखी है क्योंकि अंदे वेचाप पाणूं किया कोई भी राइट टू लेफ्ट नी लेख जाना लेफ्ट टू राइट नी लेख किया होना भी राइद ना बिलकुल सेम वेल्यू पूट करो टू अन दि वेल्यू फाईड करो देखो अन दि वेल्यू किन नी है AN मेरेकोल 366 म Griffith minus AD वluence किन वेल्यू किन नी है वेल्यू 3 D वेल्यू 11 किन्ना आगे 1 366 चो 3 मैंनस कि być 363 divide by कि आगे 11 plus 1 होन देखो जो देनों आपा cancel किता तो मेरे कोल किन्ना आ गया 3 and 3 तो n दी value किन्ना आई मेरे कोल 34 देखो अपा ये formula यूज किता अपन कुछ भी right to left नि लेग जाना प्या left to right नि लेग जाना प्या अपा ये formula नो modify करके formula अबना लिया तो अपना n किन्ना आ गया 34 मतलब जो दो आपा 25 टरम तो 99 अगगे जामांगे तक केड़ी position ते पहुंच जांगे 34 एस ही अपने कोल question पर जे एई question आपा short trick नाल करना होगे तो trick नाल कि में apply कराने है देखो trick की किन्दी है short trick किन्दी है a new term ये सिद्धे याद रखो new term is equal to old term plus किन्ना आड करने है अपा added number added number divide by common difference that is a d ठीक है new term काद इकोल है old term plus added number divided by d होँ देखो old term किन्दी है मेरे कोल 25 number किन्ना आड करने है 99 common difference किन्ना है मेरे कोल 11 जदो इन्हों cancel कीता तक किन्ना आगे 25 plus 9 so new term किन्नी आजगी मेरे कोल that is equal to 34 मेरे question देवेच भी किन्ना है 34 ता तुसी formula याद रखना है formula की अपने कोल मैं काफी बडागर के लिखदा तांकि तो न्हों याद रहे जे formula की है मेरे कोल new term is equal to old term plus number added जिन्ना आपा add कीता divide by d d दा meaning किया मेरे कोल common difference that is the short trick जड़ी तुसी use करके direct दा सक्देव 5 seconds तो भी लगणे तो आनू 5 seconds तो पहला तुसी question दा answer देदोगे प्यापाण new term किन्नी आगी old term अपने कोल 25 c number आपा किन्ना आड़ कीता 99 common difference किन्ना मेरे कोल 11 99 नो 11 आपाण डिबाइड कीता 9 25 देवेच 9 आड़ कीता किन्ना दिवेढ आपाण प्याइड कीता